दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को इंटरव्यू क्वेश्चन के बारे में भी बताऊंगा और उसके साथ दोस्तों मोटर किस तरह चेक करना है वो भी बताऊंगा। नमस्कार दोस्तों, practical experience technician Tapan YouTube channel में आप लोगों का स्वागत है। आज कुछ नया सीखते हैं। दोस्तों आप लोग जानते हैं कि मेरा व्हाट्सएप ग्रुप भी है इलेक्ट्रिकल का, ठीक है। अभी तक तीन को ग्रुप में ऑलरेडी बना चुका हूं और तीनों ग्रुप में आप लोगों को ऐड भी करके रखा हूं। इसी में से देखिएगा बहुत सारा बहुत टाइप का फ्रेंड है, ठीक है। जैसे जो भी मान लीजिए कि हेल्पर से काम सीख रहा है और मेरा ही वीडियो देख के सीख रहा है, ठीक है, और इलेक्ट्रिकल का जो इंटरव्यू देने जाएगा वो भी मैं ही रेडी कर देता हूँ, मैं ही कांटेक्ट करा देता हूँ, मैं ही नंबर देता हूँ और जाकर बोलता हूँ कि सर आप जाके इंटरव्यू दीजिए, ठीक है। क्योंकि दोस्तों कुछ कुछ फ्रेंड ऐसा भी है, बड़ी इज्जत के साथ बात करना पड़ता है कि सर आप मेरा वीडियो देख के काम सीखे हैं, अब जाके इंटरव्यू दे के थोड़ा सा आगे बढ़िए, ऐसा भी फ्रेंड मिल जाता है। मैं मतलब सभी फ्रेंड के बारे में नहीं बता रहा हूँ, कुछ कुछ फ्रेंड ऐसा है। जैसे इलेक्ट्रिकल का इंटरव्यू तो देने के लिए भेजा हूँ, उस जगह में ऑलरेडी उससे जो भी क्वेश्चन पूछा है, जैसे किस टाइप का क्वेश्चन पूछा है, रिवर्स फॉरवर्ड का डायग्राम बनाइए, स्टार डेल्टा का डायग्राम बनाइए, और ईओटी ओवरहेड क्रेन में जो आपका मेन होस्ट का मोटर रहता है इसका भी डायग्राम बनाइए, ठीक है। तो जितना सारा आपका डायग्राम था, मैं जो वीडियो बना कर ऑलरेडी आप लोगों को समझाया हूँ, तो same to same copy to copy वो बना के दिखा दिया है। तो आगे वाला जो भी इंटरव्यू ले रहा था वो तो समझ गया कि लड़का तो काफ़ी नॉलेज वाला है और काफ़ी काम जानता है। लेकिन जब पूछा गया है कि एक जो हमारा squirrel cage three phase induction motor है इसको प्रॉपर तरीके से चेक किस तरह कीजिएगा, उस टाइम बताने में इसको थोड़ा सा दिक्कत हो गया है। अभी यही सेम टू सेम क्वेश्चन हमसे भी बताया है, ठीक है। और एक और डाउट क्या उसको रह गया है, देखिएगा कुछ कुछ मोटर का चेकिंग के बारे में मैं ऑलरेडी आप लोगों को बताया हूँ, लेकिन आज इस वीडियो में जो चीज़ आप लोगों को बताया हूँ इस टाइप के देखिएगा वीडियो में मैं इससे पहले कभी बनाया नहीं हूँ, क्योंकि जो फ्रेंड हमको ये सब बताया है हमको तो पता ही नहीं था कि इसके ऊपर भी वीडियो होना चाहिए। जैसे मोटर बॉडी हो जाएगा तो चेक आपको किस तरह करना है, या मोटर का लीड कट जाएगा तो किस तरह आपको चेक करना है, या मोटर मान लीजिए स्टार्टिंग करंट और रनिंग करंट, तो ये सब जो पूछा है, ठीक है, तो ये सब के ऊपर मैं वीडियो बनाया नहीं हूँ। अभी मैं उनसे बताया हूँ कि ये सब ये सब भी चेक होता है और चेक प्रॉपर तरीके से करना चाहिए। तो रिप्लाई में क्या मैसेज आ रहा है कि सर मैं आप ही का वीडियो देख के सीखा हूँ, ठीक है, आप तो ये वीडियो बनाए नहीं है तो हम इंटरव्यू में जवाब किस तरह देंगे।
तो इसीलिए दोस्तों आज ये वीडियो बनाकर मैं आप लोगों को प्रॉपर तरीके से समझाऊंगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता हूँ जो भी हेल्पर से मान लीजिए कि जूनियर इलेक्ट्रीशियन बन रहा है कुछ दिक्कत हो, और कभी भी अगर कोई भी कंपनी में इंटरव्यू दीजिएगा तो कुछ भी दिक्कत ना हो। क्योंकि दोस्तों देखिए अभी के डेट में मैं जितना हो सके आप लोगों का हेल्प करता हूँ, हर रोज़ व्हाट्सएप ग्रुप में ऑफर भी देता हूँ और काम के बारे में भी बताता हूँ। तो अभी तो और आप लोगों को कुछ टेंशन भी नहीं है कि आराम से अपना वीडियो देखेंगे, इलेक्ट्रिकल का काम सीखेंगे और कोई ना कोई जगह में हमको जॉब एकदम कन्फर्म मिलेगा ही मिलेगा। अगर मैं खुद कांटेक्ट नहीं कर पाऊँगा तो एक यूट्यूब चैनल है, उसके माध्यम से तो मैं कहीं ना कहीं जॉब में ज्वाइनिंग करूँगा ही करूँगा। क्योंकि दोस्तों अभी के डेट में B tech engineer, diploma, ITI अगर ये सब आप नहीं भी किए हैं फिर भी मैं देखिएगा जॉब का ऑफर दे देता हूँ। अगर आपके पास प्रैक्टिकल नॉलेज है या प्रैक्टिकल आप काम करते हैं या मेरा वीडियो ठीक टाइम टू टाइम देखते हैं और एक्सपीरियंस अच्छा बनाते हैं। दोस्तों एक मोटर को प्रॉपर तरीके से चेक करने के लिए कुछ कुछ चीज़ आपको जानना ज़रूरी है। जैसे कोई भी मोटर रहे, एसी मोटर रहे, डीसी मोटर रहे या स्पेशल मोटर रहे, हर मोटर का पहला चेकिंग होता है कि मोटर हमारा बॉडी है या नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे एक हम मोटर टर्मिनल बना देते हैं, ठीक है। तो मोटर टर्मिनल में देखिएगा जो डीसी मोटर है किसी में आपका चार गो लीड रहता है, किसी में आपका छः गो रहता है, किसी में आपका नौ लीड भी रहता है। लेकिन चाहे चार गो रहे, छः गो रहे या नौ गो रहे, चेकिंग सबका सेम रहता है। और इसी टाइप से आपको मोटर टर्मिनल देखने के लिए मिल जाएगा। तो पहले आपको किस में चेक करना है, पहले आपको Multimeter में चेक करना है, ठीक है। तो Multimeter में आपका क्या होता है, दो लीड होता है, एक में आपका वी लिखा रहता है, एक पे ओम्स लिखा हुआ रहता है और एक हमारा कॉमन है, ठीक है। दोस्तों शुरू में मैं आप लोगों को एक बात बता दे रहा हूँ, जब भी आप चेकिंग कीजिएगा, ठीक है, और जो चेकिंग करने का तरीका है सबका सेम रहता है, कुछ भी अलग नहीं है। चाहे आप मान लीजिए कि Megger से चेक कीजिए, ठीक है, या Multimeter से चेक कीजिए या हंड्रेड वाट का बल्ब होल्डर से चेक कीजिए, जिस तरह से मैं आप लोगों को बताऊंगा सेम टू सेम हर मोटर को चेक करना पड़ता है। जैसे कोई भी मोटर रहे, पहले आपको क्या चेक करना है, पहले आपको बॉडी चेक करना है। तो Multimeter में हमारा दो गो लीड है, एक गो कॉमन वाला जो लीड है इसको आपको बॉडी में लगाना है, ठीक है। और उसके बाद ये वाला लीड जो है, एक बार इसमें, एक बार इसमें, एक बार इसमें, ये छः लीड में ही आपको देखना है कि हमारा बॉडी है या नहीं है। और Multimeter, Megger और हंड्रेड वाट का बल्ब होल्डर, ये तीनों से ही आपको चेक करना है, चाहे आपका एसी मोटर रहे, डीसी मोटर रहे या आपका स्पेशल मोटर रहे।
Megger भी बना के आप लोगों को समझा देता हूँ, नहीं तो क्या होगा आप लोगों के अंदर में बहुत सारा डाउट रह जाता है और फिर जब कोई भी इलेक्ट्रिकल का इंटरव्यू होगा तब डायरेक्ट बोलेगा सर आप तो इस चीज़ के बारे में हमको बताए नहीं थे, नहीं तो हम इंटरव्यू एकदम फाड़ के रख देते। तो दोस्तों हर चीज़ के बारे में मैं बताऊंगा, लेकिन क्या है कि थोड़ा सा हमको टाइम नहीं मिल पाता है। देखिएगा हर रोज़ एक वीडियो मैं अपलोड करता हूँ आप लोगों के लिए, जो भी टाइम मिलता है वही टाइम में ही करता हूँ। तो ये जो Megger है, जब भी आप इलेक्ट्रिकल का इंटरव्यू दीजिएगा तो आपसे पूछेगा कि कितना वोल्ट का Megger में हमको चेक करना है, तो आपको सीधा बताना है कि हमको 500 वोल्ट का Megger से चेक करना है। क्योंकि दोस्तों जो भी आपका Megger रहता है, खास करके इंडस्ट्रियल या प्राइवेट कंपनी में, ज़्यादातर 500 वोल्ट का ही मंगाया जाता है और 5000 तक भी मंगाया जाता है। लेकिन जो मोटर वगैरह हम लोग चेक करते हैं ज़्यादातर आपका 500 वोल्ट का ही रहता है, इससे नीचे का भी होता है, इससे ऊपर का भी होता है, ठीक है। और ये जो आपका 500 वोल्ट का है, ठीक है, तो इसमें देखिएगा एक आपका एम दिया हुआ रहता है, उसके बाद आपका ओम्स लिखा हुआ रहता है। इसका मतलब होता है कि 500 वोल्ट मेगा ओम्स में ही हम लोग चेक करते हैं कोई भी मोटर को। अभी जो आपका Megger रहता है इसमें आपका दो गो पॉइंट बना हुआ रहता है, दोनों पॉइंट में आपको दो गो वायर लगाना है। एक रहता है आपका ई रहता है, ठीक है, और एक रहता है आपका एल रहता है। क्योंकि इस टाइप से भी नहीं बोलूँगा तो क्या होगा, फिर वही सेम टू सेम बोलेगा कि आप तो ये चीज़ बताए ही नहीं थे। तो ये जो ई वाला पॉइंट है ये आपको बॉडी में देना है, ठीक है, और जो एल वाला है, एल वाला से एक वायर ला के सेम टू सेम एक बार ये जो छः गो लीड है, मतलब मोटर टर्मिनल में, ठीक है, मोटर टर्मिनल में छः में जब आप एनालॉग टाइप का Megger रहेगा तो यहाँ पे एक हैंडल दिया हुआ रहता है, हैंडल को घुमाएगा एगो फ्रेंड और दूसरा फ्रेंड इस मोटर को चेक करेगा। और ये जो ई वाला टर्मिनल है ये तो आपका बॉडी के साथ आपका लगा हुआ है, और जो एल वाला टर्मिनल है तो जो आपका छः गो मोटर टर्मिनल में पॉइंट है तो ये छः गो में ही एक बार लगा लगा के देखना है कि हमारा बॉडी है या नहीं है। इसके बाद दोस्तों आ जाता है बाल होल्डर वाला चेकिंग। बाल होल्डर में हम लोग क्या करते हैं, एक आपका सीरीज लैम्प बनाते हैं जो आपका 230 वोल्ट एसी से ही करना पड़ता है, और एक तरफ आपका फेज रहता है, एक तरफ आपका न्यूट्रल रहता है, ठीक है। और इसी में आपका एक बाल होल्डर लगाना पड़ता है और इसी से आपका दो गो लीड निकलता है, ठीक है। तो जो आपका ये न्यूट्रल वाला है इसको आपको क्या करना है, इसको आपको बॉडी के साथ दे देना है, ठीक है। मतलब ये कौन सा बॉडी के साथ, ये आपका मोटर टर्मिनल का बॉडी के साथ, ठीक है। नहीं तो ये भी नहीं बोलूँगा तो आप लोग बोलिएगा नहीं ये भी आप बताए नहीं थे, ठीक है। तो अभी आपका सारा डाउट क्लियर हो गया कि कहाँ पे हमको एक लीड लगा के चेक करना है। जो आप मोटर का चेक कीजिएगा उसी मोटर का बॉडी में देना है, ठीक है। यहाँ तीनों बॉडी में लिख देता हूँ, नहीं तो इसके ऊपर भी कमेंट आ जाएगा, आप तो बताए नहीं थे। और ये वाला जो लीड है, ठीक है, ये वाला लीड आपको ये जो छः गो मोटर टर्मिनल में पॉइंट है इसमें आपको एक एक बार लगा के देखना है कि हमारा मोटर बॉडी है या नहीं है, ठीक है। ये जो तीन गो चेकिंग है, कभी भी आप इलेक्ट्रिकल का इंटरव्यू दीजिएगा, तीनों चेकिंग में से कोई भी चेकिंग के बारे में आपसे पूछेगा, अभी आप बहुत आराम से जवाब दे सकते हैं। इसके बाद दोस्तों हम लोग को और एक चेकिंग आ जाता है कि ये जो हमारा मोटर टर्मिनल रहता है इसका हम लोगों को इंसुलेशन रेजिस्टेंस वैल्यू चेक करना पड़ता है। इंसुलेशन रेजिस्टेंस वैल्यू के ऊपर भी मैं ऑलरेडी वीडियो बनाकर आप लोगों को समझाया हूँ, अगर उस वीडियो को देखे नहीं है तो देख लीजिएगा। इंसुलेशन रेजिस्टेंस वैल्यू हम लोग किस तरह चेक करेंगे, तो ये मैं Multimeter देख के आप लोगों को समझा देता हूँ। ज़्यादातर हम लोग Multimeter में ही चेक करते हैं। Multimeter को आपको किलो ओम्स में सेटिंग करना है, ठीक है। Multimeter का जो दोनों लीड है, दोनों लीड आपको किस में लगाना है, तो यहाँ पे मान लीजिए U one V one W one नाम दे देता हूँ, ठीक है। और ये आपका यू टू वी टू और डब्ल्यू टू, ठीक है। तो इसमें आपको देखना है कि हमारा कॉयल का इंसुलेशन रेजिस्टेंस वैल्यू कितना है। तो मान लीजिए आप इसके साथ चेक कर रहे हैं, ये हमारा एक कॉयल होता है, ठीक है। इसी तरह आपका तीन गो रहता है, देखिएगा कंटिन्यूटी भी आप चेक करिएगा तो आपको बताएगा कि कौन सा कॉयल किसका है। यू वन के साथ आपका यू टू ये बताएगा और वी वन के साथ वी टू बताएगा, डब्ल्यू वन के साथ डब्ल्यू टू बताएगा। तो ये लीड भी इस जगह में आपको लगाना है। तो एक लीड आप डब्ल्यू वन में डब्ल्यू टू में लगाए, ठीक है। तो यहाँ पे आराम से लिख देते हैं डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू। तो इसका आपका इंसुलेशन रेजिस्टेंस वैल्यू कितना है। अगर मान लीजिए आपका मोटर एक एच पी का है या दो एच पी का है या मान लीजिए zero point seven five H P का है, ठीक है, तो आपका जो इंसुलेशन रेजिस्टेंस वैल्यू है ये आपका ज़्यादा रहेगा। मतलब जब आपका बड़ा मोटर रहता है तो आप इंसुलेशन रेजिस्टेंस वैल्यू कम बताता है और जो छोटा मोटर रहता है इसमें आपका ज़्यादा बताता है। अभी दोस्तों आप लोगों के अंदर में कुछ डाउट भी नहीं है, सारा डाउट भी क्लियर हो गया है। और इसके बाद अगर इलेक्ट्रिकल का इंटरव्यू दीजिएगा तो जिस तरह से मैं बताया हूँ सेम टू सेम यही बताना है। ऐसा नहीं करना है कि डायरेक्ट हमको बोलना नहीं है कि इसके ऊपर तो आप वीडियो बना के समझाए नहीं थे, नहीं तो हम इंटरव्यू फाड़ के रख देते। और ये जो लास्ट वाला कॉयल है इसको भी आपको सेम टू सेम चेक करना है। दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्कार, जय हिंद।